हेलो फैंट्स मैं हूश रच्कमार सर्मारिक और फिर से बहुत स्वात करता हूँ आपका अपने चैनल पर आज के इस वीडियों हम बात करने वाले हैं रिजर बैंक ओफ इंडिया के देश वर में किये गए बड़े बदलाब के बारे में साथ ही हम बात करेंगे उस ओफर के बारे में जो ओफर इस्टेट बैंक ओफ इंडिया यानि कि तो यदि आप SBI से home loan लेना चाते हैं तो आप यह जानते हैं कि देश भर में बहुत ही कम interest rate पर SBI home loan provide कराता है SBI की जो home loan का interest rate है वो है 6.7% हो सकता है कि home loan apply करने वाले कुछ लोगों का credit score अच्छा ना होने के कारां उन्हें कुछ percent interest rate ज्यादा देना पड़ जाए तो यदि आप 31 अगत 2021 से पहले पहले SBI home loan के लिए apply करते हैं SBI का home loan लेने के लिए जाते हैं तो SBI की जो home loan के उपर 100% processing fees है उसे इस महीने माफ कर दिया गया है इसका सिधा सा अर्थ यह हुआ कि उन लोगों को इसका फाइदा मिलेगा जो लोग SBI का home loan 31 अगत 2021 से पहले पहले apply करकर लेते हैं आपको बता दें कि SBI का home loan लेने के लिए जो papers तयार किये जाते हैं उनकी जो processing fees होती है वो 0.4% के लगवग होती है यही जो processing fees होती है GST बगएरा मिला कर सब कुछ यही processing fees आपको मांसून ओफर के तहत नहीं देनी होगी इसके अलावा आपको SBI के home loan को लेकर एक जरूरी जानकारी यह भी देते हैं कि यदि आप SBI योनो एप से home loan के लिए apply करते हैं तो आपको 5000 अंकों की छूट मिलती है और वहीं यदि कोई इला कस्टूमर्स SBI के home loan के लिए apply करती है तो उन्हें भी 5000 अंकों की छूट SBI के home loan के उपर दी जा रही है अब बात करते हैं RBI के देशवर में किये गए इस महीने से बड़े बदलाब के बारे में तो आइए जानते हैं रिजर बैंक ओफ इंडिया ने इस महीने से की एक सर्विस चलाई जाती है भारतिय राष्ट्रिय भुकतान निगम यानि की NPCI के द्वारा और उस सर्विस का नाम है NACH यानि National Automated Clearing House बैंकिंग की इसी NACH सर्विस के द्वारा देशवर की कंपनिया और एक आम आदमी हर महीने जरूरी पैसे का लेंदेन आसानी से कर पाता है तो आपको बता दे कि अभी मौझूदा समय में जायातर कंपनिया अपने करमचारियों के खाते में सेलरी डालने के लिए इसी National Automated Clearing House यानि की NACH सर्विस का इस्तेमाल करती है जिससे होता यह है कि बैंक में चुट्टी के दिन अगर किसी करमचारी को पैसे किसी कं होती है तो उस दिन यह NACH सर्विस काम नहीं करती है तो सेलरी करमचारी के खाते में नहीं पहुच पाती है दूसरी तरह बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि छुट्टी से एक दिन पहले अपना चेक काटकर किसी को दे देते हैं या फिर चेक जाकर बैंक में डाल देते ह द्वारा वो चेक बैंक की छुट्टी वाले दिन क्लियर नहीं हो पाता है लेकिन आप यानि की रिजर बैंक ओफ इंडिया ने इसी NACS सर्विस को 24 घंटे के लिए उपलब करा दिया है तो आप किसी भी कंपनी ने किसी भी करमचारी को अगर सेलरी देनी होगी तो छुट् चेक क्लियर हो जाएगा अब इससे तो फायदा होगा उनको जिनके खाते में पैसा आना होगा नुक्सान होगा उन लोगों को जो लोग अभी तक यह सोचकर चेक स्टाड़े वाले दिन या फिर होलीडे से एक दिन पहले बैंक में डाल देते हैं कि हमारे बैंक में फिलाल इसे नहीं है लेकिन हम एक दो दिन में डाल देंगे क्योंकि छुट्टी वाले दिन चेक क्लियर नहीं होगा तो उन लोगों को परिसानी का सामना करना पड़ सकता है उनका चेक हो जाएगा तो उन लोगों के लिए यह वीडियो जरूरी है कि यदि आप चेक डालने के देते समय या बैंक में डालते समय आप यह जुरूर ध्यान रखें कि आपके खाते में जितना आपने चेक काट के दिया है उतना अमाउंट होना चाहिए ताकि वह चेक बांस ना हो क्योंकि चेक अगर बांस होगा तो आपको परिसानी का सामना करना पड़ेगा आपको नु और प्रेश्ट और पैंसन ट्रांसफर जैसे बॉगतान करने के लिए वी चलाया जाता है इसी सर्विस के जरीए बिजली के बिल, टेलिफॉन के बिल, पानी के बिल, जैसे चितने भी भुकतान होते हैं, यह सारे भुकतान भी इसी NACS सर्विस यानि की नैशनल आटोमेटि क्लेरिंग हाउस सर्विस के जरिये किये जाते हैं तो रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया के 24 गंटे इस सर्विस को एवलेवल करा देने के बाद यदि बैंक में छुट्टी भी होगी और आपके खाते से किसी भी तरीके की EMI कटनी होगी तो वो बैंक की छुट्टी वाले दिन भ जुटी विडियो के लिए जिनक निचे डिसक्रापस्पों में मिल जाएंगा यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को Like करें अपने दोस्तों सब्सक्राइब कर नहीं किया थह निचे लालवाले सब्सक्राइब के बटन लोड़ करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए यदि आपने चैनल सब्सक्राइब किया वाद आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं आप से ऐसी किसी बैचरें जान का एक साथ नेक्स वीडियो में तब तक लिए गूड़ बाय टेक कियर जहन कि लिए टान का एक लिए हैं कि लिए आपका।